Welcome back, मैं हूं नागेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं आईबीसी का ऑफिशियल चैनल। नेक्स्ट वीडियो लेकर मैं आ गया हूं। मैं फिर से बोलता हूं, ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए वीवीआई है, ध्यान से दे। हाँ, आज के वीडियो में ऐसे क्वेश्चंस है जो ज़्यादातर रटने वाले हैं, तो मेरी ये कोशिश रहेगी कि ऐसा कुछ क्लू दूं, ऐसे उसको एसोसिएट कर दूं कि आपको याद करने में हेल्प करे। बाकी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आपको रटने ही पड़ेंगे। तो let's start. Defence of Poesy is literary work by. देखो, डिफेंस मतलब क्या होता है? बचाओ, और पोजी बोलते हैं पोएट्री को। तो पोएट्री के बचाओ क्या मतलब निकला? Actually Sir Philip Sidney, Sir Philip Sidney ने पोएट्री को क्रिटिक्स से ऊपर लाने के लिए, मतलब पोएट्री पे कोई क्रिटिक्स ना करे, कोई आलोचना ना करे, तो इसके ऊपर एक लिटरेरी वर्क उन्होंने लिखा था, that was called Defence of Poesy. अब इसको याद कैसे करेंगे आप? ठीक है, ये तो मीनिंग आपने समझ लिया, पोएजी वाई एंड लास्ट में ई वाई, ठीक है, तो पोएजी और Sidney, poesy Sidney, poesy Sidney, आपको याद हो गया होगा, पोएजी Sidney. तो Defence of Poesy किसके द्वारा लिखी गई है? Sir Philip Sidney के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा the author of Euphues in prose writing during the Renaissance period was. अब सबसे पहले समझिए ये इफ्यूज क्या है। इफ्यूज से जो इंग्लिश में पूरा वर्ड है यूफेमिज्म, ये यूफेमिज्म क्या होता है ये समझिए। इसके लिए हिंदी वर्ड होता है मंगलभाषी या सुखद शब्द। आप जानते हैं कि हम लोग डिफरेंट शब्दों का प्रयोग करके डिफरेंट आशय देते हैं। जैसे मान लो किसी के पिताजी मर गए, तो आप उनसे जाकर पूछेंगे कि आपके पिताजी कब मर गए, तो मरना थोड़ा सा अशुभ माना जाता है शब्द का इस्तेमाल करना। लेकिन इसी जगह पर अगर आप कहते हैं कि आपके पिताजी कब गुजर गए, तो ये थोड़ा सा उस है तो मीनिंग वही, बट थोड़ा बेटर वर्ड है। तो ये मरना के लिए हम जो यूज़ करते हैं गुजर गए, यही कहलाता है मंगलभाषी सुखद वर्ड, या इंग्लिश में कहते हैं यूफेमिज्म। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि किसने लिखा इफ्यूज, जो एक प्रोज राइटिंग थी, ये किसकी लेखनी है। तो इफ्यूज जो राइटिंग है एक एनाटॉमी ऑफ विट है, और यह एक नोवेल है जो लिखी गई है John Lyly के द्वारा। अब आप कैसे याद करोगे इसको? चलो तो आप समझ लो, लिली, लिली एक फूल का नाम तो जरूर आप जानते हैं। तो फूल का नाम क्या है? बहुत सुखद, फूल ही सुखद प्रदान करता है। तो इससे आपको याद हो जाएगा सुखद बात, मंगलभाषी, इफ्यूमिज्म, यूफ्यूज किसके द्वारा लिखी गई है? John Lyly के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट है, who wrote his Arcadia in the form of fiction in Renaissance period. Arcadia के बारे में हमने पिछले वीडियो में भी कई बार चर्चा कर चुके हैं।
और आप जानते हैं कि आर्केडिया लिखी गई है Sir Philip Sidney के द्वारा, सेम और सेम इसी तरह की स्टोरी क्या है Utopia की। Utopia लिखी गई है किसके द्वारा? मोर के द्वारा, Sir Thomas More के द्वारा। तो आर्केडिया क्या है? आर्केडिया एक ऐसे हरे भरे जगह, ग्रामीण परिवेश की कल्पना की गई है जिसमें कि कोई भी कमी नहीं हो। और सिमिलरली एक शहर की कल्पना की गई है मोर के द्वारा, थॉमस मोर के द्वारा, वो क्या है नाम? Utopia. ठीक है, तो आपको आर्केडिया Sir Philip Sidney ने लिखा है, जिसके बारे में हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके हैं। Which is the oldest period in English literature? आप समझ लीजिए इंग्लिश का जन्म ही हुआ है किस पीरियड में? Anglo-Saxon पीरियड में, एंग्लो सैक्सन्स के द्वारा। ठीक है, तो जाहिर सी बात है सबसे पुराना कौन सा पीरियड हो गया? इंग्लिश की, इंग्लिश लिटरेचर की बात करें तो इंग्लिश का जन्म ही जब जिसने दिया वही ना इसके लिए सबसे पुराना पीरियड कहलाएगा। तो ये पीरियड क्या हो गया? Anglo Saxon. Which one of the following is first long poem in English? First long poem, अगर फर्स्ट लॉन्ग पोएम की बात अगर हम करें तो सबसे पहले तो हम पोएम की बात करें और फर्स्ट जैसे ही लग गया तो आपके पास मालूम है कि ब्यूल्फ, ब्यूल्फ एक ऐसी पोएम है, पोएटिक नैरेटिव स्टोरी है, ठीक है, जो सबसे लंबी है। और इसको याद करने का मैं बताता हूँ, ब्यूल्फ क्या था? एक डेमन था, एक राक्षस था, बहुत लंबा था, बहुत बड़ा था। तो पोएट्री में लॉन्ग पोएम कौन सी हो गया? जाहिर सी बात है लॉन्ग पोएट हमारा हो गया, पोएम हो गया ब्यूल्फ। ब्यूल्फ की कहानी आपको मालूम होनी चाहिए। Now come, who is the University Wits in the following list? आप सबसे पहले तो ये समझे कि University Wits क्या है। तो University Wits की बात हम करें तो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी थी, ठीक है, और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। तो इन दोनों में खास करके एलिजाबेथन टाइम में जो भी महत्वपूर्ण पोएट्स हैं, राइटर्स थे, उनको शामिल किया गया है। ठीक है, तो आपको ये याद रहना चाहिए, इससे संबंधित बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। जैसे मार्लो इसमें से आ गए, आपको ये याद करना चाहिए कि मार्लो यहाँ पे है, कैम्ब्रिज में पढ़े थे। इस तरह से Robert Greene, ये भी कैम्ब्रिज के थे प्रोडक्ट। थॉमस नास, नास जो थे, थॉमस नास, वो भी कैम्ब्रिज के थे। ऑक्सफोर्ड की बात की जाए तो ऑक्सफोर्ड से John Lyly, Then after George Peele, ठीक है, ये थे, और एक थॉमस लॉज भी थे। देखो ये थोड़े से चीज़ तो आपको रटने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये थे, और एक थॉमस नीड, थॉमस किड थे, हालांकि ये किसी यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए नहीं थे। तो ये सबके सब ड्रामाटिस्ट थे। अब हमें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, who is the University Wits in the following list. इसमें से कौन है जिनका नाम University Wits में आ गया है? तो William Shakespeare नहीं है, थॉमस ग्रे का नाम नहीं है, Robert Greene का नाम है, देखिए Robert Greene, ठीक है, जॉन ड्राइडन का नहीं है। तो इस लिस्ट में ऐसा अक्सर पूछा जाता है कि University Wits, University Wits क्या है? ये दोनों यूनिवर्सिटी से जो बिट्स मतलब क्या होता है, चतुर, चतुराई। तो यूनिवर्सिटीज़ के विद्वान लोग थे, ये ड्रामाटिस्ट, महत्वपूर्ण ड्रामाटिस्ट थे। तो इस तरह से आपके लिए आंसर हो गया Robert Greene. Which period is known as the golden age of English literature? वैसे तो गोल्डन एज के नाम पे आप अगर थोड़ा भी इंग्लिश से इंटरेस्ट रखते हैं तो आपको सीधा सीधा याद होगा एलिजाबेथन एज, ठीक है। ज़्यादा जोर देने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, लेकिन आपको नहीं याद है, आप एकदम बिल्कुल नहीं पढ़े हैं तो आप समझ लीजिए एलिजाबेथ क्या थी, लेडी थी, और लेडीज़ को क्या पसंद होता है, गोल्ड। तो इस तरह से याद कर लीजिए Elizabethan age, golden age. Who wrote the play a midnight a sorry a midsummer night dream? A midsummer night dream आप नाइन्थ टेंथ में भी पढ़े हैं, ठीक है। ये लिखा हुआ है William Shakespeare के द्वारा। ये खूब बढ़िया से आपको याद होना चाहिए। आप एक चीज़ और ध्यान रखिए कि William Shakespeare की जो ड्रामास थी वो जनरली ये ट्रायंगुलर लव स्टोरी होता था। और एक दो चीज़ और है कि जिसमें जो लड़की होती है वो लड़का बन जाता है, चाहे जादू से हो या किस तरह से। तो इस तरह की चीज़ें मिड समर नाइट्स ड्रीम में भी है, तो आप याद कर सकते हैं इसको। Shakespeare is known mostly for his plays. बहुत आसान है, Shakespeare का नाम ही ड्रामा, ड्रामा के लिए ही जाना जाता है, ड्रामाटिस्ट, महान ड्रामाटिस्ट कहलाते हैं वो। Which of the following is a play by Shakespeare? इसमें से कौन सा है जो Shakespeare के द्वारा लिखी गई है? तो किंग लियर, ठीक है। वैसे तो आपको ये रटने पड़ेंगे। किंग लियर क्या है? एक ट्रेजेडी है, Shakespeare के द्वारा लिखी गई है, दुखद ड्रामा है। तो ऐसे थोड़ा सा याद करने के लिए हिंट्स मैं देता हूँ, Shakespeare लियर, तो ये आप एसोसिएट कर लें तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है, पियर लियर।
Which of the following plays is by William Shakespeare? इसमें से कौन सा प्लेज है जो William Shakespeare के द्वारा लिखी गई है? तो आपको रटने पड़ेंगे या इसका दो तरीका होता है। देखो, एक तो या जो राइट आंसर है वो रट लो, और नहीं तो फिर जो ऑप्शंस दिया गया है उसमें से देखो कि ये क्या है, नहीं है, ये है, नहीं है, ये है, नहीं है, तो आपको बहुत सारे याद करने पड़ेंगे और आपके एग्जाम्स एकदम एट हैंड है, तो निश्चित रूप से आंसर रटना ज़्यादा बेटर होगा। ओके, तो मेजर फॉर मेजर ये William Shakespeare के द्वारा लिखी गई प्लेज है, you must remember it. आप सब जानते हैं सोनेट जो क्या होती है, चौदह लाइनों वाली पोएम होती है। ट्वेल्थ नाइट, देखो ट्वेल्थ नाइट एक्चुअली कॉमेडी है। आपको कॉमेडी पे मैं इसको याद करवाता हूँ कैसे कैसे कॉमेडी है, याद हो जाएगा। एक्चुअली Shakespeare एक प्ले दे दिए खेलने के लिए, मतलब लिख दिए और बोले कि इसी को प्ले मतलब ड्रामा है, इस पे एक्ट किया जाएगा। लेकिन उन्होंने उस प्ले का नाम ही नहीं लिखा था। तो नाम ही नहीं लिखा था तो पूछा लोगों ने कि भाई इस प्ले का नाम क्या है ये बताओ। तो Shakespeare सोचने लग गया कि भाई क्या नाम डाले। तो उन्होंने देखा कि ये क्रिसमस के लगभग बारह दिन बाद ये ड्रामा को प्ले किया जाना था, ठीक है। तो उन्होंने कह दिया, ऐसे ही अचानक कह दिया कि चलो इसको लिख दो ट्वेल्थ नाइट। तो इस तरह से एक कॉमेडी बन गई है और हालांकि कहीं भी उसमें ट्वेल्थ नाइट से संबंधित इस कॉमेडी में कोई चर्चा नहीं है, लेकिन इसका नामकरण कैसे हुआ ये मैंने बता दिया। तो ये अपने आप में एक कॉमेडी है, ट्वेल्थ नाइट का नामकरण इटसेल्फ is, सो आपको याद हो ही जाएगा। Next, which book is a tragedy? Tragedy का मतलब क्या होता है? दुखद घटना, दुखांत, ठीक है। आप जानते हैं हैमलेट, हैमलेट के बारे में जानते हैं आप, यही दुखद घटना, इसके बारे में हम लोग ऊपर चर्चा कर चुके हैं कि किस तरह से हैमलेट बदला लेने के लिए, एक रिवेंज के लिए अपने अंकल से लड़ाई लड़ता है और अंत में सबके सब मारा जाता है। नेक्स्ट है, which is not true of an English sonnet. English sonnet के बारे में कौन सी बात है जो सही नहीं है? इट हैज फोर्टी लाइन्स, एकदम सही है। It has fourteen syllables in each line, यही तो गलत है। फोर्टीन सिलेबस, सिलेबल्स होना कोई जरूरी नहीं है। वैसे सिलेबल्स मेनली वर्ड्स का होता है, लाइन का नहीं होता है, तो ये ऐसे ही गलत है, ठीक है। तो हमारा आंसर हो जाएगा B. The play Romeo and Juliet was written by Romeo और जूलियट किसके द्वारा लिखी गई है? ये बहुत, देखो लव स्टोरी जो होता है ना, लव से संबंधित ज़्यादातर कभी क्वेश्चंस आए तो अगर नहीं भी याद है तो आप तुक्का मार सकते हो Shakespeare के नाम से। तो लव स्टोरीज लिखने में ये माहिर थे Shakespeare, William Shakespeare.
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, William Shakespeare is not the author of. देखिए इस तरह के क्वेश्चंस में क्या है कि या तो आपको एग्जैक्ट जो बुक इन्होंने लिखी है वो याद हो, या फिर इसमें से ऐसी बुक हो जो आपको पता है कि इनकी राइटिंग नहीं है या किसी और की राइटिंग है वो पता हो। तो आप देखो टाइटस एडोनिकस ये लिखी हुई है Shakespeare की, टेमिंग ऑफ द श्रू भी लिखी हुई है Shakespeare की, हैमलेट तो फेमस है ही Shakespeare की। जहाँ तक द व्हाइट डेविल की बात है तो ये लिखी गई है जॉन वेबस्टर की, तो ये अलग हो गई, तो इसका आंसर हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, the poem under the green wood tree was written by. Under the green wood tree is written by, ये आपको याद करने पड़ेंगे, ये भी लिखा हुआ है Shakespeare की, William Shakespeare की, ठीक है। तो you need to remember it. थोड़ा सा आप इसको एसोसिएट कर सकते हैं विलियम डब्ल्यू से वुड, तो विलियम के साथ आप याद रख सकते हैं William Wood tree. Okay, which of the following is a comedy written by Shakespeare? Shakespeare के द्वारा ऐसी कौन सी है जो कॉमेडी है? तो आपको पहले सबसे पहले देखिए इसमें जो ऑप्शन दिया हुआ है मैकबेथ भी ट्रेजेडी है, किंग लियर भी ट्रेजेडी है, हैमलेट भी ट्रेजेडी है। एक बच गया एज you like it, ये लव स्टोरी है और ये बहुत पॉपुलर लव स्टोरी है, as you like it, this is called comedy. Which is known as Shakespeare swan song. सबसे पहले तो आपको ये मीनिंग मालूम होना चाहिए स्वान सॉन्ग क्या होता है। इसका मतलब होता है लास्ट क्रिएशन, मतलब अंतिम बार, अंतिम चीज जो लोग कर रहा है अब बस उसे संन्यास लेने वाला होता है, तो उसको कहते हैं स्वान सॉन्ग। और जो पहली बार करता है वो कहलाता है डेब्यू, लिखाता है डेब्यूट बट पढ़ते हैं डेब्यू, मतलब प्रथम, फर्स्ट, फर्स्ट वर्क जो होता है दैट इज कॉल्ड डेब्यू। तो which is known as Shakespeare swan song, Shakespeare की जो अंतिम कृति थी वो कौन थी? जाहिर सी बात है द टेम्पेस्ट। ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। To be और not to be, that is the question, from which play has the line been taken. अब ये आपको मालूम है हैमलेट की कहानी में जब हैमलेट की वाइफ होती है, मर जाती है और फिर वो लड़ता रहता है, तो उस समय ये बड़ी एक इमोशनल बात बोलते हैं, to be और not to be that is the question. तो ये आपको अगर हैमलेट स्टोरी याद है तो आपको याद होना चाहिए। वैसे इमोशनल बातें Shakespeare की कोई बात हो, बहुत ज़्यादा इमोशनल बात हो तो आप ध्यान रखना किसमें से होगा, हैमलेट से।
Shakespeare was born in year. अब देखो ये तो ऐसे बच्चे रटे होते हैं, लेकिन मैं आपको याद कर, कराने का तरीका बताता हूँ। इनकी डेथ जो हुई थी सिक्सटीन सिक्सटीन में हुई थी, ये डेथ का पीरियड है, ठीक है। तो ये याद करना थोड़ा आसान है क्योंकि सिक्सटीन सिक्सटीन डबल सिक्सटीन है इसलिए। और एक चीज़ और याद आप कर सकते हैं कि ये फिफ्टी टू ईयर्स ये जिंदा रहे थे, तो फिफ्टी टू ईयर्स जिंदा रहते थे, इसे माइनस कर दो तो ये क्या निकल के आ जाएगा, फोर, तो लास्ट में फोर, और ये क्या हो गया, ठीक है, तो ये कहाँ पे बन के आ गया, बी। तो आपको ये याद करना आसान है। वैसे तो आप रट लीजिए पंद्रह सौ चौंसठ से लेकर के सोलह सौ सोलह में, हाँ नहीं तो ऐसे आसानी से याद कर सकते हैं सोलह सौ सोलह, सिक्सटीन सिक्सटीन और बावन साल इनका लाइफ स्पैन था, तो माइनस कर देना, तो याद कर सकते हो। नेक्स्ट है, in which year did Shakespeare die. अभी मैंने बताया सिक्सटीन सिक्सटीन, याद करना बहुत आसान है। The old wife's tale was written by. देखो इसको, ये जो कहानी है द ओल्ड वाइफ्स टेल, ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये आपको एक राइटर है द ओल्ड वाइफ्स टेल, इसको याद करने का तरीका मैं बताता हूँ। The old wife Arnold, Arnold Bennett के द्वारा लिखी गई है ये, ठीक है। तो इसमें बड़ा आसानी से याद करने का एक टेक्निक है। देखो old, the old wives, Arnold में से ओल्ड वाइफ, तो याद करने का तरीका है। अब देखते हैं इसमें से आर्नोल्ड बेनेट है कि नहीं, तो जॉर्ज पिल नहीं है, थॉमस किड नहीं है, John Lyly नहीं है, मतलब हमारा आंसर क्या हो गया, नन ऑफ दिस। तो ये याद करना पड़ेगा आपको, द ओल्ड वाइफ्स टेल किसके द्वारा लिखी गई है। हो सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन अगले मतलब आपको क्वेश्चन में पूछ दे who is the writer of the old wives tale, तो आपको ये याद मैंने करवा दिया। नेक्स्ट लेते हैं हम लोग, which among the following plays by Christopher Marlowe has epic feature. देखो इपिक फीचर का मतलब क्या है कि वो बहुत महत्वपूर्ण होना चाहिए, जिसको पूरे देश में काव्य, इपिक मतलब क्या होता है, काव्य, तो काव्य जैसा फीचर रखने वाला, तो ये काव्य जैसा फीचर, फीचर रखने वाला जो एक स्टोरी है वो है मार्लो की टेम्बरलेन। टेम्बरलेन आप एक टेम्बर, ये स्टोरी है अभी जहाँ पे अफगानिस्तान और वाला जो एरिया है, तो वहाँ के एक पुराने ज़माने के शासक के बारे में बातचीत की गई है, ठीक है। तो वो है टेम्बरलेन, तो आपको ये रट लेना चाहिए क्रिस्टोफर मार्लो की जो इपिक फीचर है वो है टेम्बरलेन।
Novum Organum is the book written by. चलो मैं इसको याद करने का तरीका बताता हूँ। एक किताब है नोवम ऑर्गेनम। ये वर्ड आपको देखने से ही लग रहा होगा कि ये इंग्लिश का वर्ड नहीं है, ये लैटिन है, ठीक है। तो लैटिन वर्ड है और लैटिन वर्ड में आप देख लो इसमें से अलग सा नाम क्या है, थॉमस, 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 ये सब तो वैटसन, ये सब पॉपुलर नाम है, लेकिन बहुत पुराना नाम टाइप का थोड़ा अजीब सा नाम क्या लगता है, बैकन। तो आप इससे याद कर सकते हो बैकन ने क्या लिखा था, नोवम ऑर्गेनम। वैसे बैकन का फुल नेम क्या है, फ्रांसिस बैकन, ठीक है। तो आप इस टेक्निक से आप इसको याद कर सकते हो। I have taken all knowledge for my province was said by, किसने कहा है? ये कहा है बैकन ने, ठीक है। और बैकन ने कैसे याद करोगे, बैकन को एक और चीज़ के लिए जाना जाता है, the father of modern scientific tradition, the father of modern scientific tradition, ठीक है। तो ये साइंटिफिक ट्रेडिशन की बात करते हैं, साइंटिफिक मॉडर्न साइंटिफिक की बात करते हैं, तो जाहिर सी बात है ये नॉलेज की बात करते हैं, तो आपको रट लेना चाहिए। I have taken all knowledge for my province, ये वैसे सेंटेंस का मतलब होगा कि मैंने अपने क्षेत्र के लिए सारे ज्ञान मैंने अर्जित किया है। And this has been written by Bacon. Okay, so you are suppose to remember it. Next question लेते हैं, who was the leader of metaphysical poet. देखो मेटाफिजिकल का नाम सुनते ही आपको रटा जाना चाहिए जॉन डॉन, ठीक है। तो जॉन डॉन मेटाफिजिकल पोएट्स है। मेटाफिजिकल क्या होता है? मेटाफिजिकल वो होता है जो अध्यात्म की बात करे, जो आम लाइफ से हट करके थोड़ा सा बात करे, हालांकि उसकी बातों में सच्चाई होती है, ट्रुथ होती है, ठीक है। तो जॉन डॉन एक पॉपुलर फिगर है और मेटाफिजिकल आध्यात्मिक पोएट पोएम्स के, तो रट लीजिए John Donne metaphysical. What sorry who use the term metaphysical in his essay and Abraham Cowley in the lives of the poets? Who use the term metaphysical? Metaphysical term किसने यूज किया था, ठीक है, in his essay on Abraham Cowley. Abraham Cowley खुद भी एक राइटर थे, तो उनके ऊपर जो एसे लिखा गया था, ठीक है, आ, उस एसे में लिखा गया था कवियों के जीवन के बारे में, जीवन के ऊपर लिखा गया था। तो इसको किसने लिखा था? तो इसको लिखा था डॉक्टर जॉनसन ने। देखो डॉक्टर जॉनसन को सैमुअल जॉनसन भी लिखा हो तो वही मतलब हुआ, ठीक है, सैमुअल Johnson. तो डॉक्टर जॉनसन लिखा हो या सैमुअल जॉनसन, उन्होंने लिखा था अब्राहम कॉली के जीवन के बारे में, पोएट, पोएम्स के बारे में, पोएट्स के बारे में। तो you must remember this. The metaphysical poets were honest, original thinkers, analysed their feelings, experience, hoped for immorality. देखो इमोरलिटी, अमरता की बात ही जब हम करते हैं तो ये आध्यात्मिक बात हो आती है, तो निश्चित रूप से ऑनेस्ट है, ओरिजिनल थिंकर्स, और ये दोनों मिला करके हो जाएगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Metaphysical poets were perversely strange and strained. Metaphysical जो पोएट थे, आध्यात्मिक जो पोएट्स थे, वो काफ़ी अजीब और काफ़ी मजे हुए थे। ये रिमार्क किसने दिया था? तो मेटाफिजिकल के बारे में ये रिमार्क देने वाले जाहिर सी बात है डॉक्टर जॉनसन है या सैमुअल जॉनसन है। In which kind of poems John Donne broke away from the Petrarchan model so popular among the Elizabethan, Elizabethan poets and expressed the experience of love in a realistic manner. तो आपको यहाँ पे इस लाइन से आपको याद करना आसान बनाता हूँ इसको। Expressed the experience of love in realistic manner. तो लव का मतलब क्या? प्यार। प्यार से संबंधित कौन सा वर्ड है हमारे पास? एमोरस। एमोरस मतलब क्या होता है? प्रेम प्रसंग से संबंधित। ठीक है, तो एक्सपीरियंस ऑफ लव को जो एक्सप्रेस किया गया एलिजाबेथन पीरियड के समय के पोएम्स, पोएट्स के बारे में, वो किस तरह का पोएम था? एमोरस पोएम था। एमोरस का मतलब होता है प्रेम प्रसंग से संबंधित, सेक्सुअल लाइफ से संबंधित। So I hope this will help you remember this. On account of his metrical roughness, obscurity, ardent imagination, taste for metaphysics, and unexpected divergence into sweet and delightful music, John Donne has often been compared to. तो देखो जॉन डॉन को के बारे में कहा गया है कि मेट्रिकल रफनेस में जो मेट्रिकल जो इसका यूज किया गया है वो सही नहीं है, ऑब्स्क्यूरिटी है, अस्पष्टता है, आर्डेंट इमेजिनेशन बहुत ज़्यादा कल्पना की गई है, और टेस्ट फॉर मेटाफिजिक्स आध्यात्मिक चीज़ों के प्रति रुचि है उनका, और unexpected divergence into sweet and delightful music, ठीक है, उनकी जैसा सोच नहीं सकते उस तरह से म्यूजिक के प्रति उनका भाव है। John Donne has often been compare to, इन सभी चीज़ों पर आधारित जॉन डॉन की तुलना किन से की गई है? तो आप इस तरह की क्वालिटी अगर खोजेंगे तो इस तरह के क्वालिटी वाले जो एक राइटर है वो कौन है?
रॉबर्ट ब्राउनिंग, वो है ब्राउनिंग, जिनका पूरा नाम क्या है? रॉबर्ट ब्राउनिंग। तो ये आपको याद करने पड़ेंगे। The Flaming Heart is the best work, work by. देखो ये एक रचना है, अब इस रचना को आप कैसे याद करोगे किसके द्वारा है? फ्लेम मतलब क्या होता है? आग की लौ, हार्ट मतलब दिल, दिल में आग की लौ मतलब क्या, बेचारे के साथ बड़ा नुकसान हो गया। तो ऐसे याद कर सकते हो। इसमें से राइटर में से क्रैश, क्रैसो है, तो इसे याद करने का आसान तरीका है क्रैश, बेचारे का दिल क्रैश कर गया होगा, ठीक है, तो लिख दिया होगा द फ्लेमिंग हार्ट। और इसके राइटर कौन है? द रिचर्ड क्रैसो। क्रैसो दिल का क्रैश करना, the flaming heart. Which metaphysical poet was a mystic like Richard Crashaw? Mystic मतलब होता है रहस्यमयी, गूढ़, इसको समझना बहुत मुश्किल होता है। तो इस तरह के मेटाफिजिकल पोएट कौन है? So this is suppose to be again remembered, और वो है हेनरी वैगन। हेनरी वैगन आपको याद करने पड़ेंगे। हेनरी वैगन जो है वो मिस्टिक है एकदम ठीक उसी तरह से जैसे कि Richard Crashaw. A metaphysical poet who is famous for the Pindaric odes which influenced English poetry throughout the 18th century. तो ये पिंडारिक पोएट्स क्या है? पिंडार एक ग्रीक पोएट थे और खास करके वो लिरिकल पोएट थे पिंडार, ठीक है। तो उन्हीं के शैली में जो भी पोएट्स लिखी गई, जो भी सॉन्ग्स लिखी गई, that, uh, that is called Pindaric odes. Okay, तो कहते हैं एमंग मेटाफिजिकल पोएट्स, जो भी मेटाफिजिकल पोएट्स है, who is famous for his Pindaric odes, जितने भी मेटाफिजिकल पोएट्स हैं उनमें से तो सबसे बड़ी बात है जो भी बात होनी चाहिए मेटाफिजिकल पोएट के बारे में बात होनी चाहिए, ठीक है। तो मेटाफिजिकल पोएट के बारे में बात होगी तो एक तो आपको हिंट वहाँ से मिल जाएगा कि कौन है। हो सकता है आपको जितने भी ऑप्शन मिले वो सारा मेटाफिजिकल पोएट हो। Which influenced English poetry throughout the eighteen century, फिर एक हिंट से मिल सकता है कि एटीन सेंचुरी में किनका प्रभाव था। तो आप इसको अगर आप देखेंगे तो वो करेक्टर है अब्राहम कॉली। ऊपर भी आपने देखा है कि अब्राहम कॉली के बारे में कहा गया है, वो, अ, मेटाफिजिकल थे, पोएट थे। Who composed these lines, annihilating all that's made, to a green thought in a green shade? तो ये किसने कहा है? अब ये तो आपको, अगर आपने एक पोएम है द गार्डन, अगर आपने द गार्डन पोएम पढ़ा है तो आपको ये आसानी से समझ में आ जाएगा कि ये किसने लिखी हुई है। तो ऐसे भी गार्डन, ग्रीन शेड, ग्रीन की बात की जा रही है तो आपको इसे गार्डन याद आ सकता है। और गार्डन जो लिखी गई है वो लिखी गई है किसके द्वारा? एंड्रयू मार्वेल के द्वारा। तो हमारा ऑप्शन क्या है? डी मार्वेल। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं। William Blake Song of Innocence came out in. देखो विलियम ब्लेक की सॉन्ग ऑफ इनोसेंस ये कब पब्लिश हुई? केम आउट मतलब पब्लिश होना। तो विलियम ब्लेक्स की सॉन्ग ऑफ इनोसेंस कब पब्लिश हुई, सन ईस्वी याद करना इतना ही मुश्किल काम है। चलो, लेकिन इसमें एक हिंट्स है, song of innocence, I, I से बना हुआ है इनोसेंस, आई कैमा लेटर है, नाइन्थ लेटर है, तो ये नाइन्थ लेटर है, तो नाइन्थ लेटर से आपको सीधा मिला लीजिए, आपका ऑप्शन हो गया ये 1789। तो ये एक ट्रिक हो सकता है, आपको शायद याद करने में हेल्प मिल जाए। ओके, तो इनोसेंस, सॉन्ग ऑफ इनोसेंस कब लिखी गई थी? लास्ट में 9 होनी चाहिए, 1789। Blake Song of Innocence and of Experience was published in. देखो ये दोनों के दोनों पब्लिश एक ही साल हुई थी, जाहिर सी बात है एंड करके दिया हुआ है, और इनोसेंस का पब्लिकेशन हमने अभी जस्ट देखा है कि कब पब्लिश हुई थी, तो इसका भी आंसर हो जाएगा nine, 1789। Which of the following was Blake's first volume of poems? देखो फर्स्ट वॉल्यूम ऑफ पोएम्स आपके पास समझ लीजिए ये दो, दो चीज़ें एक साथ हुई थी, एक थी सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस और सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस, तो थोड़े से ही आसपास में हुई थी। अब आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो गया कि इसमें से दोनों में से कौन है, ठीक है। लेकिन फर्स्ट ये दोनों ये, ये भी उनकी ही है। Which of the following was Blake's first volume of the poems? देखो फर्स्ट वॉल्यूम की से याद आपको आएगा, क्या याद आएगा? याद ये आएगा कि शुरू शुरू में आदमी क्या करता है, स्केचिंग सीखता है, ठीक है। तो नया नया होता है तो स्केच करता है, लिखता है, स्केचिंग करता है, तो इससे आपको ये मिला लीजिए क्या है, पोएटिकल स्केचेस। ये सारे के सारे जितने भी लिखे हुए हैं, songs of innocence, songs of experience, the book of hell, ये सब के सब ब्लैक्स की ही लिखी हुई है, ठीक है, ब्लैक की ही लिखी हुई है। अब ब्लैक की फर्स्ट कौन है, तो फर्स्ट आपको याद करने का मैंने हिंट्स दिया। शुरू शुरू में आदमी क्या करता है, कोई चीज़ का नक्शा बनाता है, स्केच बनाता है, स्केच तैयार करता है। तो ये इन्होंने क्या लिखा था, द पोएटिकल स्केचेस। तो आई होप कि याद करना आपके लिए आसान रहेगा, ये ऑप्शन है।
नेक्स्ट लेते हैं, tiger tiger burning bright appears in. देखो tiger tiger burning bright, tiger के लेकर के, के बारे में बोला गया कि वो बहुत खतरनाक है, जिसके पास भी टाइगर आ जाए समझो वो जल गया, वो तो खत्म हो गया। टाइगर को डेंजरस कह के, अ, संबोधित किया गया है और ये पुराने ज़माने के, अ, तरीका से लिखा गया है। अब इसको हम कैसे याद करेंगे कि इसमें से है किसमें से, ठीक है। तो अब यहाँ एक चीज़ ध्यान दो, टाइगर खतरनाक होता है, ये बात हमको कैसे पता चलता है? क्यों? क्योंकि हमने दुनिया के अनुभव किया है, लोगों ने देखा है, ठीक है। तो इससे आप सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में याद कर सकते हैं। टाइगर टाइगर बर्निंग ब्राइट क्या है कि टाइगर के बारे में आ, कहता है लेखक कि वो बहुत खतरनाक है, जिसके पास भी आ जाए तो समझो वो जल गया। तो ये क्या है, पोएट का अपना एक्सपीरियंस है, तो इसलिए उन्होंने अपने सॉन्ग में लिखा सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में। ब्लेक्स डिक्टम, ब्लेक्स की जो कहावत थी दैट मिल्टन वाज, मिल्टन के बारे में क्या कहा था ब्लेक्स ने, a true poet and of the devil's party without knowing it. एक सच्चा कवि और एक डेविल्स पार्टी मतलब हंगामेदार बिना इसके जाने हुए। तो बड़ा आसानी से इसको याद हम कर सकते हैं बाबू। ये देखो डेविल, डेविल मतलब शैतान, शैतान का मतलब किससे, हेल। तो the marriage of heaven and hell, तो ये हो गया हमारा ऑप्शन, आसानी से याद हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। विदाउट कॉन्ट्रेरीज नो प्रोग्रेशन, ठीक है, बिना कॉन्ट्रेरी के, कॉन्ट्रेरी मतलब क्या होता है, विपरीतार्थ चीज होना, कोई चीज उल्टा होना, नो प्रोग्रेशन, कोई भी प्रोग्रेस नहीं होता है। ये किन की लेखनी में ये देखने को मिलती है? तो ये मिलती है ब्लेक की लेखनी में, ठीक है। You must remember it, mug up it. Lyrical ballads, देखो लिरिकल बैलाड्स जो है, ये बैलाड्स पहले होता क्या है, तो बैलाड्स क्या है कि एक नैरेटिव पोएम होता है, खास करके लोकल लैंग्वेज में पोएम होता है, ठीक है। तो एक गांव के द्वारा, मतलब स्थानीय भाषा में गाए जाने वाली कविता होती है, ठीक है। तो that is called ballads. तो lyrical ballads was published in, अब ये डेट कैसे याद करोगे, तो लिरिकल बैलाड्स जो पब्लिश हुई थी ये 1798 में हुई थी, ठीक है। तो you need to mug up this. Ballads 1798 में हुई थी। आप अपने से किसी चीज़ को एसोसिएट कर सकते हैं आप अपने लाइफ में कि ये कैसे होता है। बलाड्स, बलाड्स मतलब क्या है, गीत गाने वाला। तो गीत गाने वाला आप कोई चीज़ ऐसा इमेजिन कीजिए जो इससे मिलता जुलता हो। 1719 8, 98 के कोई घटना से आप जोड़ लीजिए, ठीक है। आपके लाइफ में 98 इस साल मतलब कोई 98 के संबंधित कोई बात हो तो जोड़ सकते हैं, इसे याद कर सकते हैं। लिरिकल बलाड्स पब्लिश की गई थी 1798 में।
Preface to Lyrical Ballads was written by, Lyrical Ballads की जो प्रस्तावना थी वो किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लिखी गई थी वर्ड्सवर्थ के द्वारा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा कि Lyrical Ballads by written by Wordsworth, दो चार बार आप पढ़ेंगे याद हो जाएगा। Lyrical Ballads written by Wordsworth. Next question लेते हैं, Michael of Wordsworth was, Michael of Wordsworth was क्या था? तो वर्ड्सवर्थ आप जानते हो लिरिकल बलाड्स के लिए जाना जाता है। तो लिरिकल बलाड्स में क्या है? Was included in later in lyrical ballads. बाद में इसको माइकल को जोड़ दिया गया था, शुरू में नहीं, आ, तो ये सी होगा ऑप्शन। माइकल को शुरू में लिरिकल बलाड्स नहीं माना जाता था, बाद में लेटर ऑन इसको जोड़ दिया गया था किसमें? लिरिकल बलाड्स में, तो C answer. Which of the following poems is a part of lyrical ballads? इसमें से कौन सी पोएम्स है जिनको हम लिरिकल बैलड्स कह सकते हैं? तो वो है टाइंटर्न अवे। टाइंटर्न अवे क्या होता है? एक टाइंटर्न जगह का नाम है, अवे मतलब होता है मठ। तो टाइंटर्न मठ के ऊपर बैठ करके ये मतलब वहाँ पे जो गाए जाने वाले बलाड्स थे, that is called lyrical ballads. Next, the Prelude was published in. Prelude जो होती है संगीत के, आप कोई गाना वगैरह शुरू होने से पहले एक म्यूजिक दिया जाता है, तो वो जो शुरू के जो संगीत होता है that is called prelude, ठीक है। तो प्रील्यूड कब पब्लिश हुई थी? You need to remember it and that was 1850। 1850 में प्रील्यूड जो था वो पब्लिश हुई थी। किसके द्वारा लिखी गई थी? विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। तो विलियम वर्ड्सवर्थ की प्रील्यूड पब्लिश हुई थी 1850 में। नेक्स्ट चलते हैं, who said we hate poetry that has a palpable design upon us. किसने कहा था कि हम ऐसे पोएट्री को आ, से घृणा करते हैं जो ज़बरदस्ती हमारे ऊपर ही डिजाइन किया गया हो, थोपा गया हो। तो मतलब ऐसा जो हमारे मतलब दिल को छू दे, इस तरह से डिजाइन किया हो कि हमारे दिल को टच कर दे या हमारे फीलिंग्स को हर मतलब लेकर के किया गया हो, तो that is called palpable, ठीक है। तो ये एक्चुअली कही गई थी विलियम वर्ड्स के बारे, वर्ड्सवर्थ के बारे में, ठीक है। तो विलियम वर्ड्सवर्थ के बारे में सवाल है कि किसने कही थी, तो ये कही थी जॉन किट्स ने, ठीक है। तो याद कर लेना है, विलियम वर्ड्सवर्थ के ऊपर ये बात कही गई थी, we hate poetry that has a palpable design upon us.
Wordsworth's first publication was, एक मैं बताता हूँ आप लोगों को, एक ट्रिक बताता हूँ, हालांकि ये ट्रिक 100% ट्रिक सा काम नहीं करेगा, लेकिन जब आपको नहीं कुछ सूझ रहा हो तो वहाँ पे ये काम जरूर करेगा कि जब भी कोई आपको चार ऑप्शन दिए हो तो I tell you 90% of the cases जो सबसे लंबा ऑप्शन होता है वही आंसर होता है। ठीक है, तो जब जहाँ कुछ नहीं सूझ रहा हो, नहीं समझ में आ रहा हो कि क्या करे, तो सबसे बड़ा आंसर जो है ऑप्शन में उस वाले को आंसर मान लीजिए। वर्ड्सवर्थ फर्स्ट पब्लिकेशन वाज, यही है यहाँ पे, an evening walk and descriptive sketches. तो यह वैसे तो आपको रटना चाहिए, लेकिन नहीं भी रटते हैं तो कोई बात नहीं, आप ये याद कर लेंगे। तो इस तरह से 150 हो गया। Very soon I will come up with the next video. Till then, bye bye, all the best.